दोस्तो जब हम Google Chrome यूज करते हैं तो बेक्गराउंड में कुछ ऐसी सर्वीस चलती रहती हैं जिससे हमारा कम्प्यूटर स्लो हो जाता है और उन सारी सर्वीस काम यूज भी नहीं करते तो आज के इस वीडियो में मैं गूगल की बेक्गराउंड में जो चलने वाली सर्वीस हैं उनको कैसे स्टॉप करते हैं वो बताऊंगा हेलो एवरिवन कैसे आप मैं सचिन गोयल अपने चैनल पर आपका स्वागत करता हूं तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तो अगर आप अपने कम्प्यूटर में Google Chrome ब्राउजर को क्लोज भी कर देते हैं तो भी बेक्गराउंड में Google की कुछ सर्वीस चलती रहती हैं बेक्राउंड में जो प्रोसेस होता है उससे आपके computer के resources यूज होते हैं और आपका computer slow चलने लगता है और कभी अभी hang भी हो जाता है तो आज की इस वीडियो में हम उन्हें stop करना सीखेंगे अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगता है तो like share करना ना दोने चैनल को subscribe भी करें बेल आइकन को भी प्रेस करें बेल आइकन को प्रेस करने से नए वीडियो का जो notification है आपको सबसे पहले मिल जाएगा अब हम Google की जो background service हैं उनको practically stop करना सीखेंगे तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तो आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे जब आप Google Chrome browser यूज करते हैं जो background में काफी सारी ऐसी service है जो चलती रहती है उससे आपका computer slow हो जाता है तो आज हम background में चलने वाली Google की service को off करना सीखेंगे अभी-कभी आपने देखा होगा Google Chrome browser off करने के बाद भी कुछ service हैं जो background में चलती रहती हैं इसको देखने के लिए सबसे पहले हम अपना Google Chrome browser open कर लेते हैं और इसमें अपना YouTube channel open कर लेते हैं अब इसमें टास्क बार open करके देखते हैं जैसे आप देख सकते हैं यहां पर यह Google की अभी यह जो service है यह on हो गई है अभी हमने Google Chrome browser open करने के बाद एक YouTube channel open किया है तो इसको हमने minimize किया है तो भी आप देख सकते हैं यहां पर Google की जो service हैं यह अभी background में रन हो रही है तो आज की इस वीडियो में हम background में चलने वाली Google Chrome की service को off करना सीखेंगे तो चलिए शुरू करते हैं इसके लिए आपको browser open करना है और right hand side में जो three dots हैं इन पे क्लिक करना है इसके बाद आपको setting के option में जाना है इसके बाद आपको यहां पर advanced option देखने को मिलेगा इसके बाद आपको system option पर करना है जैसे आप देख सकते हैं एक option देखने को मिलेगा continue running background apps when Google Chrome is closed तो आपको इस option को disable करना है disable करने से क्या होगा जब आप Google Chrome use करना बंद करेंगे तो background में चलने वाली जो service है वो automatic off हो जाएंगी और फिर आप task manager में जाके इसको check भी कर सकते हैं तो चलिए अभी हमने इस option को disable कर दिया है और आप उसको close कर देते हैं एक बार हम दुबारा Google Chrome open करते हैं और यहां पर अपना YouTube channel open कर लेते हैं अब हम task manager में जाके एक बार चेक करते हैं जैसे आप यहां देख सकते हैं गूगल की अभी five service होन हो गई है जो background में रन हो रही है अब जैसी हम Google Chrome browser को off करेंगे आप देख सकते हैं गूगल की जो service background में चल रही थी वह automatic सारी off हो गई है तो इससे आपके computer की जो speed है वह fast हो जाएगी तो आज की वीडियो में बस इतना ही अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक शेर करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए बैल आइकन को प्रेस करिए बैल आ जाएब करिए नगसमें हुआंगा